जय श्री राम प्रिय भक्तों, चलते फिरते सोहंग मंत्र का जप करने से आपके साथ क्या चमत्कार घटित होते हैं, ये किसी ने कमेंट करके पूछा है, इसलिए हम वीडियो बना रहे हैं। तो देखो, सोहंग मंत्र का जप करने से आपके साथ वह चमत्कार घटित होगा जो आपकी कल्पना से परे है, उसे मन बुद्धि से नहीं जाना जा सकता। सोहंग मंत्र का जप चाहे चलते फिरते करे, बैठ कर करे, खाते पीते करे, किसी भी अवस्था में कर सकते हैं, क्योंकि यह मन के द्वारा प्राणों से होता है। इसे शुद्ध अशुद्ध किसी भी अवस्था में कर सकते हो और इसका परिणाम भी सर्वोत्तम होता है। लेकिन ध्यान रहे, यह निरंतर एकाग्रता और विश्वास के साथ होना चाहिए। सोहंग मंत्र के अलावा कोई ऐसा मंत्र नहीं है जो हर समय हर स्थान पर शुद्ध अशुद्ध अवस्था में जपा जा सके और फल भी सर्वोत्तम प्राप्त हो। इस मंत्र के निरंतर जप से हमें अनंत कोटि ब्रह्मांडों का ज्ञान प्राप्त हो जाता है और इसी मंत्र से हमें भूतकाल, भविष्यकाल और वर्तमान तीनों का ज्ञान हो जाता है और हम क्या हैं इन सब का अनुभव होता है। इसके बारे में कहाँ तक कहा जाए, इसी से हमें आत्मा परमात्मा का ज्ञान होता है। इसी से संतों ने, महापुरुषों ने समाधि को घटित किया, यानी कि समाधि को प्राप्त किया है। कहने का मतलब ये है कि सोहंग मंत्र के चलते फिरते जब अगर आपने करने की आदत डाल ली तो आपका जीवन में वो घटित होगा जो ये मेरी वाणी उसकी वर्णन नहीं कर सकती, लेकिन एक इशारा मात्र किया ताकि आपको विश्वास हो, क्योंकि ये हमारा स्वयं का अनुभव है। हम पहले भी वीडियो में बता चुके हैं। हम आपके साथ अपने अनुभव शेयर करते हैं, सारे हमारे प्रैक्टिकल होते हैं वीडियो में, किसी में हम कह बता देते, किसी में हम नहीं बताते, लेकिन होते हमारे प्रैक्टिकल ही हैं। क्योंकि जब प्रैक्टिकल चीज़ हो जाती है, अनुभव हो जाता है, तो वह सौ नहीं एक सौ एक परसेंट सत्य बात होती है। अगर कोई प्रश्न हो तो कमेंट कीजिएगा। जय श्री राम प्रिय भक्तों।